राहुल गांधी को घेर घेर के, ठीक है, पूरी कर लीजिए, पूरी कर लीजिए।
मोदी जी से ज़्यादा मर्यादा मर्यादा गिराने वाला भाषा की कौन इस धरती पे कोई नहीं है हिंदुस्तान की राजनीति में।
हम्म
बाप दादा वो बखान करते हैं, नाना नानी वो बखान करते हैं। मेरे पास चार पन्ने की लिस्ट है, मैं खुद रखता हूँ बना के, कब बोला डेट वाइज सुना सकता हूँ। जर्सी गाय, फ्रीजियन बछड़ा, सोनिया को कौन सी बीमारी, पचास करोड़ की गर्लफ्रेंड, बीस लोगों से मैंने पूछा राहुल को कोई चपरासी भी नहीं बना सकता, खूनी पंजा, शैतान, कांग्रेस पार्टी शैतान शिमला में बोला था, दीमक शिमला में बोला था, मुगलिया राज पत, पत्थर पत्थर पूज रहे हैं गुजरात चुनाव बोला था, मणिशंकर जी के घर पे दावत खाए तो उसकी बहुत बड़ी लंबी लिस्ट है, चार पन्ने की लिस्ट है, इनके मंत्रियों की अलग है, मैं आदरणीय मोदी जी की सुना रहा हूं।
आ रही हूँ, आ रही हूँ सुधांशु जी।
अभी नाना नानी चार पूछ सब बता चुके हैं। अरे भाई आप अपना काम बताओ ना, आप चार साल क्या बताइए, आपने जो कहा था वो बताइए। आप इधर तो आप सत्ता में हैं, सत्ता आपको मिली थी, आपको उसकी जिम्मेदारी मिली है, तो जवाबदेही आपकी बनती है, आप उस पर नहीं बता रहे हैं।
चलिए ठीक है, अब आप सुधांशु जी को बोलने दीजिए।
नामदार कामदार रेणुका चौधरी को लड़की अचार बेचे तो, लड़की अचार बेचे तो रेणुका चौधरी को क्या बोला था, कोतरोची मामा, मा, अभी दो दिन पहले मामा को बोला था मध्य प्रदेश में, और कैसे फिर तुम्हारे मामा पैसा, उनके मामा पैसा बेचते क्या, नाना प्रकार के हैं, बहुत हैं।
सुधांशु जी, सुधांशु जी, सुधांशु जी, ठीक है, सुधांशु जी, माना कि कमल कीचड़ में खिलता है, ठीक है, एक सेकेंड, कमल कीचड़ में खिलता है, लेकिन
तो
अखिलेश जी, अब मैं
राहुल गांधी पर
अभी तो मैं उस पर
जवाब दे दूँ।
इतना कीचड़ उछाल
अखिलेश जी
नहीं आ रहा हूं, अभी मैं अमित शाह जी
के ही आप जीतिएगा।
अखिलेश जी अपने अपने टर्न पे बोलते रहे, अब मैं जवाब देता हूँ।
के बयान पर नहीं आ रहा हूं।
हाँ ठीक है,
देखिए अब फैक्ट, पहला मैं इनको फैक्ट बताता हूँ। इन्होंने कहा कि खाता खुलने से क्या होता है, बताता हूँ। खाता खुलने से यह होता है कि डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर जब सीधे खाते में पहुँचता है तो साठ हजार करोड़ रुपए भारत सरकार के जो बिचौलियों की जेब में जाते थे।
मैंने पूछा आय बढ़ती है क्या?
जब राजीव गांधी की सरकार थी और वह कहते थे कि दिल्ली से एक रुपया चलता है और पंद्रह या सोलह पैसे उस गरीब आदमी तक पहुँचता है, मोदी जी की सरकार में सौ का सौ पैसा पहुँचने लगा, यह खाता खुलने से हुआ। परंतु यदि आप लोगों की बुद्धि में, सहज बुद्धि में यह समझ में नहीं आता तो इसे मैं आश्चर्य नहीं मानता हूँ या मैं राहुल गांधी इफेक्ट मान सकता हूँ। इस बात के लिए मैं आपको पूरी तरीके से छूट देता हूँ। अब मैं दूसरी बात कहने की बात कहता हूँ। आपने अभी कहा कि साहब अंदर बंद कमरे में मैंने बात आपके बारे में बोली, एक बात और मैं कहना भूल गया। अरे आप ये कहते हैं ना कि आप तो सभी का साथ लेके चलते हैं, अरे पब्लिक को तो छोड़िए, अपनी पार्टी में जवाब दीजिए। गुलाम नबी आजाद ने कहा है कि 90 से पंचानबे परसेंट लोग उनको चुनाव में बुलाते नहीं, पहले बुलाते थे, अब डरते हैं। जवाब दीजिए, कांग्रेस का नेता क्यों डरता है और हमको बाहर बैठ के भाषण देने का प्रयास करता है?
इसलिए मैं कहना चाहता हूँ, कांग्रेस का असली चरित्र उत्तरोत्तर उजागर। अब मोदी जी पे बात करता हूँ। अरे मोदी जी के लिए बिच्छू शब्द किसने प्रयोग किया? अभी आप लोगों ने यूज किया। कांग्रेस की ऑफिशियल वेबसाइट पे कहा गया तू चाय बेच, बयानों की बात नहीं कर रहा हूँ। और वो मौत का सौदागर और खून की दलाली 11-12 साल पहले शुरू हुआ था, वो तो छोड़िए। और जिसने कहा बोटी बोटी काट डालूँगा, अखिलेश जी आप भी उत्तर प्रदेश के हैं, मैं भी उत्तर प्रदेश का, वो इमरान मसूद कांग्रेस में नहीं था, समाजवादी पार्टी में था। अगले दिन राहुल गांधी उसका प्रचार करने गए, फिर ससम्मान कांग्रेस में लाया, उत्तर प्रदेश कांग्रेस का उपाध्यक्ष बनाया। इस प्रकार की बात। और इतना नहीं, अरे वो नक्सलवादी जिन्होंने जब इनकी सरकार थी तो सरकार के लिए खतरा थे, और जब मोदी जी की जान के लिए खतरा हो गए तो अचानक वो इंटेलेक्चुअल्स हो गए। वाह भाई वाह, क्यों कि जब इशरत जहाँ आतंकवादी थी और पता चले मोदी जी की हत्या का षड्यंत्र था तो बिहार की बेटी हो गई।
एक सेकंड अखिलेश जी, अखिलेश जी, नहीं नहीं अखिलेश जी एक सेकंड, एक सेकंड,
इतना जिस प्रकार का विद्वेष मोदी जी के लिए
जी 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 अंजना जी,
सुधांशु जी एक सेकंड,
आप लोगों ने
जी
अखिलेश
रखा है,
अंजना।
जी रुक जाइए, सुधांशु जी।
कोई फर्क नहीं पड़ा।